Hello my phenomenal warriors, how are you? आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं three kind of money mindsets और आप उनमें से किस माइंडसेट को लेके चल रहे हैं and actually how you can actually improve your money mindset to make money flow in your life. तो इससे पहले कि हम इस वीडियो की शुरुआत करें, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए and please press the bell icon. My dear friend, जब आप मार्केट में जाते हैं और किसी एक्सपेंसिव चीज को देखते हैं तो उसको देख के आपके मन में क्या आता है? ज्यादातर लोग अपने आप से सवाल पूछते हैं, can I afford this? क्या मैं इसको ले सकता हूं? क्या आज ये मेरी औकात के अंदर आता है? क्या I can actually buy it? Answer आता है नहीं, no. My dear friend, this is poor money mindset, क्योंकि आप अपने माइंड को बता रहे हैं कि आप अफोर्ड नहीं कर सकते। इससे जो बेटर तरीका होता है is the question to ask how and when I can afford it. कैसे और कब तक मैं इस चीज को अफोर्ड कर सकता हूं। अंडरस्टैंड, अगर आपके पास आज किसी चीज का बजट नहीं है और वो चीज आपको चाहिए तो with proper planning and with some time you can actually buy it. तो rather than asking no I can not buy it और can I buy it, ask when and how I can buy it. इससे बेहतर जो तरीका जो सुपर रिच मेंटालिटी के लोग यूज करते हैं वो होता है how I can use this to make money for me. यानी कि अगर मैं आज इस चीज को खरीद लेता हूं तो मैं इससे और ज्यादा पैसा जनरेट करने के लिए क्या कर सकता हूं, ये किस प्रकार मुझे मेरे बिजनेस के अंदर, मेरी जॉब के अंदर, मेरे प्रोफेशन के अंदर हेल्प कर सकता है कि मैं इससे अपनी वैल्यू को बढ़ा के और ज्यादा पैसे को अपनी लाइफ के अंदर फ्लो करवा सकूं। So now it up to you कि आप अपनी लाइफ के अंदर अपने मनी के साथ से किस तरह के क्वेश्चंस को पूछते हैं। Are you asking can I afford it, are you asking when can I afford it, और are you asking how I can use this to make money for me? It is up to you, क्योंकि जिस तरीके की सोच आप पैसे की तरफ रखने वाले हैं वैसा ही पैसा आपकी लाइफ में फ्लो होने वाला है। So upgrade yourself to a better money mindset and see the changes happening.